अस्सलाम वालेकुम जी। सो पिछले लेसन्स के अंदर हम सिलेक्शन टूल्स को देखते आ रहे हैं photoshop के। तो इस लेसन में हम लोग देखेंगे magic wand tool किस तरह से काम करता है और उसकी डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ किस तरह से हम चेंज करके अपने रिज़ल्ट्स को बिल्कुल डिफरेंट तरह से लेके जा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं magic wand tool की सिलेक्शन करता हूँ और हम लोग इस इमेज के ऊपर आते हैं जहाँ पे आपको मुख्तलिफ़ लीव्स नज़र आ रहे हैं। ठीक है जी। आ, अब यहाँ पे ऊपर एक टॉलरेंस ऑप्शन बड़ी इंपॉर्टेंट है magic wand tool के लिए, एक कंटीजियस ऑप्शन बड़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये दोनों ऑप्शंस आपकी मैजिक वैंड में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करी होती हैं। सो टॉलरेंस का मतलब क्या है? टॉलरेंस का मतलब ये है कि क्योंकि यहाँ पे हमने एक सैंपल साइज़ सेलेक्ट किया हुआ है पॉइंट सैंपल। ठीक है, अगर मैं इसको जूम इन करूँ, किसी कलर के ऊपर जूम इन करते हैं वाइट के अलावा, वहाँ पे पिक्सल्स हमें नज़र आएंगे। सो यहाँ पे जब भी हम magic wand tool select करते हैं तो हम किसी पिक्सल के ऊपर क्लिक करते हैं। तो टॉलरेंस का मतलब ये है कि अगर मैं इसकी टॉलरेंस बिल्कुल ज़ीरो कर दूँ, फॉर से हम इसकी टॉलरेंस ज़ीरो कर देते हैं और मैं दोबारा से इस कलर के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, अब होगा ये कि बिल्कुल एग्जैक्टली जो सेम कलर है जिस पिक्सल के ऊपर मैंने क्लिक किया था, एग्जैक्टली सेम पिक्सल्स ही सेलेक्ट होंगे इस इमेज के अंदर से। ठीक है, इस इमेज के अंदर एग्जैक्टली जो पिक्सल मैंने जिस पे क्लिक किया वो पिक्सल जहाँ जहाँ पे यूज़ हो रहा है उसका जो कलर है सिर्फ वही सेलेक्ट होंगे पूरी इमेज के अंदर। ठीक है, आपको डिफरेंट जगह पे ये पॉइंट्स नज़र आएंगे। जैसे आपको यहाँ पे कुछ पिक्सल सेलेक्टेड नज़र आ रहे हैं, तो अगर मैं इसको भी जूम इन करूँ ये एग्जैक्टली सेम कलर होगा जिस कलर की मैंने सिलेक्शन की है, या मे बी थोड़ा सा स्लाइटली डिफरेंट है, ये थोड़ा सा डार्क है, ये थोड़ा सा लाइट है, मतलब इसकी टॉलरेंस बहुत ज़्यादा कम है। हमने ऊपर से ज़ीरो उसको चूज़ किया हुआ है। तो इसको सादा अल्फाज में समझने के लिए कुछ इस तरह से समझते हैं कि जितनी कम टॉलरेंस होगी, जैसे इसकी टॉलरेंस ज़ीरो है, इसकी जो बर्दाश्त है वो हमने ज़ीरो कर दी है कि ये बर्दाश्त नहीं कर रहा कि इसके सिलेक्शन के अंदर वो कलर्स भी ऐड हों जो कि इससे रिलेट नहीं करते, उनका जो कोड है, कलर कोड है, वो थोड़ा सा डिफरेंट है, वो ज़्यादा डार्क हैं या वो ज़्यादा लाइट कलर्स हैं, वो इसे रिलेट नहीं करते। तो ये बर्दाश्त नहीं करेगा कम टॉलरेंस के ऊपर कि बाकी कलर्स भी इस सिलेक्शन में ऐड हों। लेकिन अगर हम इस टॉलरेंस को ज़्यादा कर दें, इसकी बर्दाश्त को हम इंक्रीज़ करते हैं कि ये बर्दाश्त करेगा कि मज़ीद कलर्स भी ऐड हों इस सिलेक्शन के अंदर। मतलब हम जिस पिक्सल पे क्लिक करेंगे, इसको दोबारा से डीसेलेक्ट करते हैं और इस पर दोबारा क्लिक करते हैं, ठीक है। तो हमने अब जिस पे क्लिक किया था, ये देखिए अब जितने भी क्लोजली रिलेटेड कलर्स हैं जिस पिक्सल पे टैप किया था वो सारे के सारे सेलेक्ट हो गए हैं। मतलब अब इसकी जो बर्दाश्त है वो ज़्यादा हो गई है एज़ कंपेयर टू जो ज़ीरो पे हमें ये जो रिज़ल्ट्स हैं वो प्रोवाइड कर रहा था। तो अगर हम इसको 55 पे ले जाते हैं और इसको डीसेलेक्ट करके दोबारा यहाँ पे क्लिक करते हैं तो अब ज़्यादा पिक्सल्स इसके अंदर ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो टॉलरेंस को कुछ इस तरह से एडजस्ट किया जा सकता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आपने ख़ुद डिसाइड करना है। आपको मैं ये नहीं कह सकता कि किसी स्पेसिफिक इमेज के लिए कि हमेशा के लिए आप 55 टॉलरेंस को यूज़ करें या आप 10 टॉलरेंस को यूज़ करें। इट डिपेंड्स कि आप क्या चीज़ सेलेक्ट करना चाहते हैं। आप एक्सपेरिमेंट्स के बाद फाइंड आउट कर सकते हैं कि मेरी इमेज के लिए मैजिक वैंड टूल अगर मैं यूज़ कर रहा हूँ तो कौन सी टॉलरेंस बेहतर होगी, ठीक है। ये आपने ख़ुद डिसाइड करना है। इसके बाद एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कंटीजियस, ठीक है। फ़िलहाल जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ किसी पिक्सल के ऊपर तो आपको पूरी इमेज के अंदर जो क्लोज रिलेटेड पिक्सल्स थे वो उसने सारे सेलेक्ट करके दे दिए, ठीक है, पूरी इमेज में से। अगर मैं इसको कंटीजियस पे सेलेक्ट करता हूँ, चेक करता हूँ और इसके बाद मैं यहाँ पे किसी पिक्सल पे टैप करता हूँ। अब कंटीजियस में ये होगा कि ये आपको पूरी इमेज में से पिक्सल्स नहीं देगा, बल्कि जो इसके आसपास पिक्सल्स हैं सिर्फ वो सेलेक्ट करके देगा इट्स टॉलरेंस के साथ, ठीक है। इसको सादा अल्फाज में ऐसे समझा जा सकता है जैसे अछूत की बीमारी होती है कि एक पिक्सल को सेलेक्ट किया, उसके साथ वाले पिक्सल अगर वो क्लोजली रिलेट करा था इट्स टॉलरेंस के साथ, उसने उसको भी सेलेक्ट किया, फिर उसके साथ वाला उसने देखा, फिर उसके साथ वाला देखा, और ऐसे ही वो चेन चलती गई और उसने यहाँ तक पिक्सल्स को सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। अगर मैं कंटीजियस ऑफ कर दूँ, ये फिर पूरी इमेज में से देखेगा कि इस स्पेसिफिक पिक्सल के साथ कौन सा पिक्सल मज़ीद रिलेट कर रहा है इस टॉलरेंस के साथ, और वो सेलेक्ट करके आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। तो जैसा कि हमने यहाँ पे वाइट बैकग्राउंड रिमूव करना है, तो ट्राई करते हैं जी कि कौन सी टॉलरेंस कंटीजियस हम ऑफ़ कर देते हैं, क्योंकि हमने पूरी इमेज में से वाइट पार्ट की सिलेक्शन करनी है। तो टॉलरेंस हम लोग थोड़ी सी कम रखेंगे क्योंकि यहाँ पे लीव्स के अंदर भी आपको वाइट पिक्सल्स नज़र आ रहे हैं, तो हम नहीं चाहते कि वाइट बैकग्राउंड के साथ साथ वो इन पिक्सल्स की भी सिलेक्शन करें। तो हम कोशिश करते हैं कि टॉलरेंस 15 करके ट्राई करते हैं कि हमारे पास क्या रिजल्ट्स आते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करते हैं सो इसने कुछ ये पिक्सल्स ऐड कर दिए। यहाँ पे मज़ीद क्लिक करते हैं, मज़ीद पिक्सल्स ऐड हो गए जी हमारे इस सिलेक्शन पार्ट के अंदर। और मज़ीद आप देख सकते हैं कि अगर कोई ऐसा एरिया है जहाँ पे पिक्सल्स की सिलेक्शन नहीं हुई बैकग्राउंड से, तो उसमें आप लोग इस वक्त लासो टूल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। डिफरेंट टूल्स का मज़ीद इस्तेमाल किया जा सकता है अगर आप समझते हैं कि मैजिक वैंड टूल बेहतर सिलेक्शन नहीं कर रहा। हम लेयर्स में जाते हैं, इस लॉक को ख़त्म करते हैं और अपने कीबोर्ड से डिलीट प्रेस करते हैं और ये इसने जी बैकग्राउंड रिमूव कर दिया विद वन, दो या तीन क्लिक्स हमने किए थे और हमने बैकग्राउंड को सेलेक्ट करके रिमूव कर दिया। तो अगर हम यही काम क्विक सिलेक्शन से कर रहे होते या लेसो टूल से कर रहे होते तो it can take a lot of time, ठीक है। तो यहाँ पे magic wand tool was very effective. तो जब भी आप किसी इमेज में से किसी ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन कर रहे हैं तो ये डिसीजन आपके ऊपर है। सारे टूल्स का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कि कौन सा selection टूल कैसे काम करता है, और उसके बाद आपने ख़ुद डिसाइड करना है कि आप कौन सा selection टूल इस्तेमाल करेंगे, उसकी क्या प्रॉपर्टी सेट करेंगे अपने ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन के लिए। There are a lot of methods to do a same task. So कुछ इस तरह से मैजिक वैंड टूल इस्तेमाल किया जा सकता है, इसकी प्रॉपर्टी सेट की जा सकती हैं। आई होप कि आपको टॉलरेंस इसकी समझ आई होगी और कंटीजियस इसको चेक करना या इसको अनचेक करना, इसमें क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो नेक्स्ट लेसन में एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है एंटी एलियस का, इसकी तरफ हम आएंगे ताकि ये जो ऑप्शन है ये आपको मल्टीपल selection टूल में भी नज़र आएगी और अगर हम कोई शेप ड्रॉ करते हैं उसमें भी आपको ये ऑप्शन नज़र आएगी। सो इट्स इंपॉर्टेंट कि आपको इस ऑप्शन का पता होना चाहिए कि ये ऑप्शन अगर चेक करें तो क्या फ़र्क है, अगर अनचेक करें तो क्या फ़र्क आता है। So see you in the next lesson. Thank you so much.